The monkeypox virus is an orthopox virus, which is a genus of viruses that also includes the variola virus, which causes smallpox. Monkeypox is a zoonosis, a disease that is transmitted from infected animals to humans.
नमस्कार साथियों, एक बार फिर से मैं स्वागत करता हूं आप सभी का आज के इस खास वीडियो में। इस वीडियो में हम monkeypox के बारे में जानेंगे। देखिए, कोरोना अभी ठीक से गया नहीं और फिर एक monkeypox नाम का बीमारी जो है हमारे सामने देखने को आ रहा है। कई देशों में इसके मामले आए हैं। आइए जानते हैं इसके संदर्भ में वे सभी बातें, और आइए पहले से ही हम इससे सचेत रहें ताकि ये आ, हमें या फिर दूसरों को आप इस वीडियो को शेयर करके और आ, उसके माध्यम से सचेत करने का प्रयास करें। सबसे पहले मैं बता देना चाहता हूं कि हाल ही में हुआ क्या कि यूनाइटेड किंगडम के स्वास्थ्य अधिकारियों द्वारा एक व्यक्ति में monkeypox की पुष्टि की गई और इसके संदर्भ में नाइजीरिया देश में भी इसका वो किया गया देखने। और इसके संदर्भ में आप बस इतना समझिए कि monkeypox जो वायरस है यह चेचक के समान एक दुर्लभ वायरस संक्रमण है और नाम यहाँ पर मंकी लगा हुआ है, इससे यह भी आप समझ सकते हैं कि यह बंदरों से फैलने वाला वायरस हो सकता है। आइए जानते हैं क्या कथा है, क्या कहानी है इसके संदर्भ में हम वीडियो में आगे जानेंगे। इस बीमारी को सर्वप्रथम 1958 में कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य में बंदरों में वर्ष 1970 में मनुष्यों में पाया गया था, यानी कि 1970 में मनुष्यों में देखा गया और उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में बंदरों में देखा गया। आइए जानते हैं आगे। कई दिनों से इधर भी यह जो मामले हैं वह देखने को मिल रहे हैं। Monkey pox contact tracing extended to Scotland में इसका मामला आया है। What is a monkey pox and how it's spread, इसके बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे कि किस प्रकार से monkeypox जो है वो फैलता है और इसके संदर्भ में बाकी सब हम लोग क्या क्या जानेंगे इस वीडियो में, आइए हम आपको बताते हैं। पहले जानेंगे monkeypox के बारे में, उसके संक्रमण के स्रोत के बारे में, monkeypox बीमारी के लक्षण के बारे में और बीमारी के संचरण, टीका एवं उपचार के बारे में जानेंगे। साथ ही साथ वायरस से होने वाले सभी बीमारियों के बारे में भी जानेंगे। वीडियो बनाने का उद्देश्य केवल एक ही चीज़ को ना बताते हुए उसके संबंधित सभी चीज़ों को बताना है। आइए आगे बढ़ते हैं। How does a person get monkey pox, कैसे कोई व्यक्ति monkeypox के संग, मतलब कि संपर्क में आकर के इन्फेक्टेड हो जाता है। तो आइए यहाँ पर लिखा हुआ है कि transmission of monkey pox virus occurs when a person comes into contact with the virus from an animal, human or material contaminated with a virus, the virus enters the body through broken skin, even it not visible. ये दिखता नहीं है और जहां से शरीर में ब्रोकन स्किन होता है वहां से वायरस हमारे शरीर में एंटर कर जाता है और रेस्पिरेटरी को ट्रैक करता है। उसके बाद म्यूकस मेम्ब्रेन, आई, नोज और माउथ को डिफेक्ट करते हुए हमारे शरीर के अंदर यह चला जाता है। तो इस प्रकार से तो उसका ट्रांसमिशन हो गया, हमारे शरीर में संचरण हो गया। आइए अब हम लोग आगे जानते हैं monkeypox, सॉरी कहने में बार बार समस्या आ रही है, monkeypox, monkeypox वायरस के बारे में, ठीक है।
देखिए monkeypox जो वायरस है इसको एमपीवी शॉर्ट नेम इसका monkeypox वायरस एमपीवी कहा जाता है। It is a double stranded DNA, मतलब इसमें जो डीएनए का जो है स्ट्रैंडेड वो डबल होता है, जूनोटिक वायरस होता है and a species of genus orthopox virus in the family Poxviridae. आगे देखिए, it is a one of the human orthopox virus that include variola, VR, cowpox and vaccinia viruses, but it is not a direct ancestor of, uh, to, uh, to nor a direct, uh, descendant of the, uh, variola such which the causes a smallpox. कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि जिस प्रकार से जो एंसेस्टर्स होते हैं वायरस के, जैसे यहाँ पर बहुत बार म्यूटेशंस देखा गया covid नाइन्टीन का भी, तो उस प्रकार से उस संदर्भ में यहाँ पर बात कहा जा रहा है कि monkey pox virus cause a disease that is similar to a smallpox. Smallpox के से सिमिलर इसका कुछ आ, देखने को मिलता है जो आउटपुट होता है होने के बाद, but with a milder rash lower death rate. इसमें लोअर डेथ रेट होता है, लेकिन काफ़ी यह जो है वह क्या है, खतरनाक बीमारी है। आइए देखेंगे, इतनी भयावह तस्वीरें और सभी देशों से निकल करके आ रही है। अभी तो इंडिया में इसकी पुष्टि लगभग हमको लग रहा है अब तक नहीं की गई हो, नहीं की गई है। हालांकि मैं इस बात का पुष्टि नहीं करता हूं कि आ, इंडिया में अब तक इसका कोई केस देखने को नहीं मिला है, हो भी सकता है, जब तक यह वीडियो मैं बना रहा हूं तब तक अब तक हमको कोई पता नहीं चला है। Variation is Virulence of a virus has been observed in isolate from Central Africa where strains are more virulent than those from the Western Africa. Paschim Africa देशों से यह देखने को ज़्यादा मिलने मिला है। आइए हम इसके ट्रांसमिशन के संदर्भ में एक और चीज़ को जानने का प्रयास करते हैं। The virus can spread both from animal and human, from the human to human. देखिए यह जो है वायरस ह्यूमन से ह्यूमन में, एनिमल से ह्यूमन में फैल सकता है। Infection from animal to human can occur via animal bite और by direct contact with the infected animal. जैसा कि मैंने वीडियो में आपको पहले बताया कि कैसे एक जो लड़की होती है एक बंदर से हाथ मिलाती है। देखिए मैं वो वीडियो फिर से आपको दिखाने का प्रयास करता हूं।
Monkeypox is a zoonosis, a disease that is transmitted from infected animals to humans.
देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पर जूनोसिस ट्रांसमिटेड कहा जा रहा है। बार बार जैसा कि मैंने आपको वीडियो में भी समझाया।
According to the WHO, cases occur
आगे भी हम इस वीडियो का प्रयोग करेंगे आप लोगों को समझाने के क्रम में।
inhabited by animals.
ये देखिए यहाँ पर बताया जा रहा है कि the virus can spread from the human to human by both respiration contact with the fomites animated object from an infected person bodily fluids. जिस प्रकार से फ्लूइड्स का मतलब यहाँ पर शरीर में बहने वाले वो सभी तरल पदार्थों से हैं, जैसे कि हम किसी दूसरे के कंटेक्ट में आकर के संक्रमण का शिकार हो जाते हैं। The incubation period is between 10 to 14 days. Prodromal symptoms include swelling of lymph nodes, muscles pain, headache, fever period. यहाँ पर यह बताने का प्रयास किया जा रहा है कि जब लोग इसके संपर्क में आते हैं तो वे किन किन सी जो सामना करने को मिलता है, वे कौन कौन सी परेशानियां होती हैं, तो हेडेक, मसल्स में पेन होने लगते हैं। आइए हम आगे बढ़ते हैं, इसके symptoms को समझते हैं कि क्या इसका symptoms है। और उसके क्रम में एक और छोटी सी जानकारी मैं आप लोगों को दे देना चाहता हूं। monkeypox के संदर्भ में कहा जाता है कि ये जो monkeypox है इसका जो संक्रमण का स्रोत है, प्राकृतिक स्रोत अभी इसका कोई ज्ञात नहीं हुआ है। अब तक यह ज्ञातव्य है कि इसका कोई प्राकृतिक स्रोत देखने को नहीं मिला है, लेकिन कई जानवरों में इसका संक्रमण पाया गया है। साथ ही साथ स्रोत के रूप में पहचाने जाने वाले जानवरों में बंदर, वानर, खरगोश, कुत्ते तथा विभिन्न प्रकार के कृंतक। कृंतक कहने का तात्पर्य वैसे जानवरों से हैं जो क, मतलब कहने का मतलब दांत वाले जानवर जो कि कुतरते रहते हैं, तो इन सबों का नाम इसमें शामिल है। ठीक है, आइए हम और जानेंगे आगे, तब तक हम इस स्लाइड में आगे बढ़ते हैं। इसमें यह बताया गया है कि इन ह्यूमंस, मानव में, the symptoms of monkey pox are similar to but milder than the symptoms of smallpox. Monkey pox begins with fever, headache, muscle ache and exhaustion. The main difference between symptoms uh, of a smallpox and monkeypox is that monkeypox causes lymph nodes to swell, यानी कि lymphadenopathy with smallpox does not exist, and the incubation period, जो इसका incubation period होता है, time from infections to symptoms, यानी कि इन्फेक्शन होने से symptoms को दिखने तक का जो पीरियड होता है उसको हम हम लोग इंक्यूबेशन पीरियड बोलते हैं। For monkey pox is usually seven to fourteen days but range of five to twenty one days. यही अंतर होता है स्मॉल पॉक्स और chickenpox में। स्मॉल पॉक्स से हम लोग काफ़ी बढ़िया से अभिज्ञ हैं, लेकिन ये जो monkeypox है ये एक नया वायरस देखने को मिल रहा है। आइए हम आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग इसके prevention के बारे में बात करेंगे। prevention जो होगा उसका यह there are the number of measure. यहाँ पर यहाँ पर आप तस्वीर में देख सकते हैं जिस प्रकार से स्मॉल पॉक्स होता है और शरीर में कुछ इस प्रकार का इन्फेक्शन देखने को मिलता है, उसी प्रकार से यहाँ पर monkeypox में भी देखने को मिल रहा है। हालांकि स्मॉल पॉक्स से ज़्यादा बड़ा बड़ा यहाँ पर जो घाव है देखने को मिल रहा है। यहाँ पर एक एक तस्वीर लगा करके हम समझाने का प्रयास किए हैं। There are a number of measure that can be taken to prevent infection with the monkey pox virus. Avoid contact with animal, जैसा कि हमने यहाँ पर वीडियो में दिखाया कि जिस प्रकार से यह लड़की एनिमल के कांटेक्ट में आती है और वहां से उसको इस प्रकार से करने वाली चीज़ों से आप बचे। जैसे कि लगातार हम लोग कहीं जाते हैं घूमने वगैरह तो वहाँ पर बंदर वगैरह होते हैं, वहाँ से हम लोग ज़्यादा काफ़ी अट्रैक्ट होकर के और कुछ खिलाते हैं पिलाते हैं, तो यहाँ पर यह आपके लिए घातक सिद्ध हो सकता है अगर उस बंदर को monkeypox वायरस से अगर वो बंदर संक्रमित है तो। Avoid contact with animal that cloud harbor the virus, including animal that the sick of that have been found dead areas where the monkeypox occurs. यानी कि अवॉइड कंटेक्ट, कंटेक्ट को आप लोग अवॉइड कीजिए विथ एनी मटेरियल, किसी भी मटेरियल से, सच एज बेडिंग, जो बेडिंग हो रहा हो, that has been contact with a sick animal, जो बीमार जानवरों से संबंध रखता हो। आइए हम लोग इसके ट्रीटमेंट के संबंध में बात करते हैं। तो जो इसका ट्रीटमेंट है करेंटली अनअवेलेबल, डायरेक्ट यहां पर बताया जा रहा है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा कि यहां पर अभी कोई इसका इलाज नहीं है। There is no proven safe treatment for monkey pox virus infection. Monkey pox virus infection का अभी तक कोई इलाज नहीं खोजा गया है।
For purposes of controlling a monkeypox outbreaks in the United States, a smallpox vaccine, antivirals and the vaccinia immune globulin VIG can be used. Learn more about smallpox vaccine, antivirals and the VIG treatments. आगे हम लोग बहुत सारी इन सभी चीज़ों पे चर्चा करेंगे। आइए हम आपको विषाणु से होने वाले सभी बीमारियों के बारे में बताते हैं, एक ट्रिक के माध्यम से यहाँ पर बताएंगे। रेखा हमें हिट करके पोएचे छोड़ गई, यानी पीछे छोड़ गई। तो रेखा में रे से रेबीज, खा से खसरा, हमें ह से हर्मिस, मे से मेनिंजाइटिस, हिट, हिट मतलब ही फॉर हेपेटाइटिस, ट फॉर ट्रैकोमा और पीछे छोड़ गई, पो फॉर पोलियो, ए से एड्स, चे से चेचक, पोएचे छोड़ गई, छोड़ से छो से छोटी माता जिसे हम लोग स्मॉल पॉक्स के नाम से जानते हैं। डेंगू ज्वर पीछे छोड़ गई, ग से गलसोद और ई से इन्फ्लुएंजा। यहाँ पर एक और हम जोड़ने का प्रयास करेंगे monkeypox जो कि वायरस से होने वाला बीमारी, covid नाइन्टीन वायरस से होने वाला बीमारी आप लोग देख सकते हैं, या जो बंदर भी है ये भी monkeypox से संक्रमित है। इसी प्रकार के स्टैटिक जानकारी, इसी प्रकार का जो बृहद रूप से अगर आप जानना चाहते हैं किसी भी टॉपिक पर तो कमेंट करें हमारे वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में, और आपको उस टॉपिक पर वीडियो अगले दिन मिल जाएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।